इस बीच बात कर लेते हैं नुह इंसा की अपसे थोड़ी दिर के बाद नुह जिला कोट में विधायक मामन खान को पीश किया जाएगा कोट परिसर में सुरक्षा बाढ़ा दी गई है किसी को भी कोट परिसर वाले रास्ते पर जाने नहीं दिया जा रहा है एक किलोमेटर दूर पहले से ही सभी को रूका जा रहा है हर आने जाने वाले की तलाश ली जा रही है और इस वक्त देविंद्र भारद्वाज मेरे साथ जोड़ चुके हैं सीपर जादा जानकारी के साथ देविंद्र अभी क्या स्टेटस है कितने देर में मामन खान की पेशी होगी आधर हम देखे बिलकोल जस्ताहिसे कल दस बजे का जो समय लगबाग मुकरर किया गया तारह कि क 경찰 से पेश किया जा सकता है मामन खान को लेकिन फिलहाल अभी बताय जा रहा है कि कभी भी मामन खान उनको कोट लाया जा सकता है और इसी को ध्यान में रखते हुए सुरक्षा के पुक्ता इंजामात किये गए हैं अलग अलग जग है बैरिकेटिंग की गई है क्योंकि कोट परीसर को आने वाले तमाम रास्तों को पूरी तरह से बंद कर दिया गया है जो आम लोग हैं उनकी आख ममन कान को यहां लाया जा सकता है कोट के समख स्पेस किया सकता है क्योंकि गुरिफटारी के बाद अब कोट लाया जाए गा और पुलिस पौलिस की तरव से कुष्टडी मांग रहे गये हैं और क्या च्छल्थ से सुरक्षा के पुर्फटा इंजामात किये गए हैं क्योंकि कौंग्रेस की तरव से भी लगाता एक आर्वा सिरकार बेवज़ है उनके विधायक को फ़सा ने की कोशिश कर रही है क्योंकि फिरोजपुर से कौउंग्रेस के विधायक है ममन खान और उसी को लेकर लगातार जिस तरह की प्रस्तितिया बनी हुई थी जिस तरह से स्तिती बनी हुई थी उस पीछ अब लगातार क्योंकि 31 जुलाई की जो घटना हिंसा घटना हुई थी उसके बाद से लगातार चर्चा में नाम था ममन खान का और खुद ग्रहमंत्री अनिलविज की तरफ से भी यह कहा गया था कि ममन खान जहां जहां गए वहां वहां हिंसा हुई और इसी को मदे नजर रखते हुए नूपलिस की तरफ से कारवाई की गई है और ममन खान की ग्रफतारी के बाद अब कोट में कभी भी यहां लाया जा सकता है ठीक है धारा 144 लागू की गई है कोर्ट नुह में और कोर्ट के आसपास के लाखे में तो कोर्ट में जो बाकी लोग हैं जिनका कोर्ट में काम होगा उनको किस तरीचे से आने दिया जा रहा है आदिके किसी को बहुत ही जरूरी काम है तो उसकी आईडी देखकर उसको बकाइदा जब संतुस्ती होने के बाद ही पुलिस को अंदर बेज रही है और इसके अलावा नहूं में पूरी तरह से धरा 144 लगाए गई है क्योंकि आज जुम्मे की नमाज है और लोगों से यही अपील की गई है कि वो अपने घर पर नमाज अता करें मस्जिद में एकत्रित नहूं तो निश्य तोर पर कहा जा सकता है कि सुरक्षक के मद्दे नजर ये निरना लिया गया है धारा 144 नू के अंदर लगाई गई है और इसके अलावा अलग अलग जगों पर चहे वो फरोजपुर जिरका को जाने वाला रोड हो अलवर चोक हो इसके अलावा जो कोट की तरफ जो रास्तार है उसको पूरी तरह से बैरिकेटिंग करकर बंद किया गया है एक एक व्यक्ति की आईडी देखकर उनको अंट्री दी जा रही है तो अब कुछी देर बाद ममन खान को कोट में पेस किया जाएगा क्योंकि 31 जुलाई की हिंसा घटना के बाद जो पुलिस ने जाच में जो तक्ते जुटाए हैं उन तक्तियों को कोट के समक्स रखा जाएगा क्योंकि इससे पहले मोनु माने सर की गरपतारी हुई उसको कोट में पेस किया गया था जिसको नयाई खिरासत में बेज दिया गया था लेकिन राजिस्थान पुलिस ने ये कोट में आका य अपील की कि घत्या मामले में वो आरोपी है और इसी पूश्टाच में कोट की तरफ से राइस्थान पुलिस को मोनु माने सर को सौप दिया गया था तो उसके बाद से ही एक हैस लगाए जा रहे थे क्योंकि ममन खान कोई कहीं न कहीं अंदेशा था